आइए आपको बताते हैं कि दिल्ली के बुराड़ी में जो केदारनाथ धाम बन रहा है, केदारनाथ मंदिर बन रहा है, उसका शिलान्यास उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने किया था और ये कहा था कि इससे सनातन धर्म का प्रचार प्रसार होने में मदद मिलेगी। ये तस्वीर आप देख रहे हैं जब 10 जुलाई को केदारनाथ मंदिर जो दिल्ली के बुराड़ी में बन रहा है उसका जब शिलान्यास किया गया तब किस तरीके से उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पहुंचे और इसके साथ साथ वहां पर तमाम पुजारियों ने उस मंदिर का शिलान्यास करवाया।
वो बहुत पूज्य धाम बन रहा है, बहुत आ, आ, एक ऐसा केंद्र बनेगा ये आने वाले समय में जो हमारे आ, आने वाली पीढ़ियों को भी सनातन के प्रसार प्रसार के लिए, अध्यात्म के क्षेत्र में हमारे सभी लोगों को जोड़ने के लिए एक बड़े केंद्र के रूप में बनेगा। मैं सबको शुभकामनाएं देता हूँ।
सर, उत्तराखंड के काफी लोग इस चीज का वेट कर रहे थे, आज आपके आने से बहुत खुश हैं।
नहीं, निश्चित रूप से मैं भी स्वयं बहुत खुश हूँ कि जो है इतने पूज्य काम में मैं भी यहाँ पर सम्मिलित हो पाया। धन्यवाद।
केदारनाथ को मुक्ति का द्वार कहा जाता है और वहां पर जिस तरीके से प्रदर्शन चल रहा है और ये जो तस्वीरें दिल्ली के बुराड़ी की हैं ये 10 जुलाई की हैं, जब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दिल्ली में पहुंचे 10 जुलाई को उन्होंने वहां पर शिलान्यास किया मंदिर का, वहां पर तमाम पुजारी पहुंचे और उसके बाद ही ये विवाद लगातार और बढ़ता जा रहा है क्योंकि उत्तराखंड के केदारनाथ में जो इस वक्त वहां पर लोग हैं, जो पुजारी हैं, मंदिर से जुड़े हुए लोग खासतौर पर हैं या मंदिर के आसपास रहने वाले व्यापारी जो वहां पर रहते हैं, जो काम करते हैं, उनका कहना है कि इस तरीके का मंदिर रेप का रेप्लिका दिल्ली में नहीं बनना चाहिए। आपको बता दें कि केदारनाथ सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं और इसीलिए इस पर सियासत भी खूब हो रही है। दरअसल यहां पर आपको बताएं कि केदारनाथ धाम, केदारनाथ सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं। शैला रानी रावत के निधन के बाद ये सीट खाली हुई थी और 9 जुलाई को BJP विधायक शैला रानी रावत का निधन हुआ था, जिसके बाद यहां पर उपचुनाव होने वाले हैं और यही वजह है कि केदारनाथ में एक तरीके से BJP का विरोध हो रहा है और कहीं ना कहीं ये पूरा इंटरलिंक हो सकता है, यानी दिल्ली में केदारनाथ मंदिर का बनना और साथ ही साथ उपचुनाव का होना। आइए आपको इस पर पूरी रिपोर्ट दिखाते हैं।
राजधानी दिल्ली में बन रहा है दूसरा केदारनाथ मंदिर। इस मंदिर को बनाने के लिए केदारनाथ धाम से ही शिला लाई गई और मंदिर का शिलान्यास 10 जुलाई को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किया। मंदिर कितना भव्य बनाया जा रहा है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि मंदिर को बनाने के लिए श्री केदारनाथ धाम दिल्ली ट्रस्ट को तीन एकड़ की जमीन जो है वो दान में दी गई है। मंदिर के लिए पंद्रह करोड़ का चंदा जुटाया गया है और ये कहा जा रहा है कि ये मंदिर ढाई साल में बन के श्रद्धालुओं के लिए तैयार हो जाएगा। हम उसी जगह में मौजूद है जहां ये मंदिर बन रहा है और तस्वीरों में ये साफ देखा जा सकता है कि अभी से काम शुरू हो चुका है। मंदिर का शिलान्यास करते हुए श्री पुष्कर सिंह धामी ने ये कहा कि जो लोग पहाड़ नहीं चढ़ सकते, ऊंची ऊंचे पहाड़ों में केदारनाथ धाम नहीं जा सकते, जो लोग बुजुर्ग हैं वो यहाँ पे आके बाबा केदार का आशीर्वाद ले सकते हैं। हूबहू केदार घाटी में बने केदार मंदिर की तरह ही इस मंदिर को बनाया जा रहा है। लेकिन अब विवाद शुरू हो चुका है। केदारनाथ के मुख्य पुजारी से लेके सभी साधु संत जो हैं इस मंदिर के बनने का विरोध कर रहे हैं। श्रद्धालुओं का कहना है, साधु संतों का कहना है कि मंदिर की फ्रेंचाइजी नहीं दी जा सकती है। साथ ही जो व्यापारी संगठन है उनका कहना है कि उत्तराखंड की 70% जो जनसंख्या है वो चारधाम यात्रा पे आश्रित है। अब से ढाई साल बाद बाबा केदार विराजेंगे। राजधानी दिल्ली की वो जगह जहां पे केदारनाथ से शिला लाई गई और विधि विधान से शिलान्यास किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री मौजूद रहे, उत्तराखंड के आ, कुछ संत महात्मा रहे, श्री केदार धाम दिल्ली समिति के लोग मौजूद रहे और उत्तराखंड के प्रवासी लोग जो अभी इस समय दिल्ली में रहते हैं वो भी इस शिलान्यास का हिस्सा बने। अब अब से कुछ सालों बाद यहाँ पे बाबा केदारनाथ की मूर्ति रखी जाएगी, नंदी विराजेंगे। जैसा मंदिर केदार घाटी में है बाबा केदार का, वैसे ही राजधानी दिल्ली में भी बनाया जाएगा। पर यह पहली बार नहीं है कि चार धाम में से किसी मंदिर की प्रतिकृति किसी जगह पे बनाई गई हो। इससे पहले मुंबई में भी Badrinath मंदिर की प्रतिकृति बनाई गई और अब वहां भी पूजा अर्चना की जाती है। ऐसे ही अब केदारनाथ की तर्ज पे राजधानी दिल्ली में भी एक मंदिर बनाया जा रहा है जिसका नाम केदारनाथ धाम दिल्ली मंदिर रखा गया है।
तो मंदिर के निर्माण का काम शुरू हो चुका है, लगातार वहां पर चल रहा है। दिल्ली में बन रहा है ये मंदिर केदारनाथ धाम की तर्ज पर ही बनेगा। 10 जुलाई को मंदिर का शिलान्यास हुआ था। मंदिर का भूमि का शिलान्यास 10 जुलाई को हुआ था और ये मंदिर 3 एकड़ में बनेगा और इसका निर्माण केदार धाम ट्रस्ट दिल्ली करवा रहा है।
केदारनाथ धाम मंदिर बन रहा है। वैसे तो इस मंदिर को बनाने के लिए जो 15 करोड़ की राशि है वो चंदे के जरिए ही जुटाई गई है, मगर एक विशेष चंदा सूची जो मंदिर प्रांगण है वहां पे लगाई गई है। भूमिदान महादान राशि लिखी गई है कि अगर प्रति गज कोई यहाँ पे लेना चाहता है या दान करना चाहता है तो उसे इक्कीस हजार का चंदा देना होगा। प्रति वर्ग फुट अगर कोई इस प्रांगण में चढ़ावा देना चाहता है तो 2100 का चंदा देना होगा। 10 ईंटें अगर निर्माण हेतु देनी है तो 11,000 की राशि इस मंदिर में देनी होगी। एक ईंट निर्माण हेतु 1100 रुपए का चंदा यहाँ पे रखा गया है और बाकायदा सूची के जरिए पूरे मंदिर प्रांगण में लगाया गया है। मंदिर निर्माण सेवा के लिए इक्यावन हजार का चंदा दिया जा सकता है, ग्यारह हजार का चंदा दिया जा सकता है, इक्कीस हजार का चंदा दिया जा सकता है, इक्यावन सौ का चंदा दिया जा सकता है। उसके बाद अगर आप ट्रस्टी बनना चाहते हैं, जो ये लोग, जो पूरा ट्रस्ट है उसका हिस्सा बनना चाहते हैं, तो उसके लिए भी एक विशेष सूची है। दो लाख एक हजार का चंदा अगर आप पेटेंट ट्रस्टी बनना चाहते हैं या सिर्फ ट्रस्टी बनना चाहते हैं तो एक लाख एक हजार का चंदे की सूची यहाँ पे लगाई गई है। तीसरी सूची भी है, अगर आपको भंडारा कराना है या निर्माण हेतु कच्चा सामान देना है तो उसकी भी सूची यहाँ पे लगाई गई है। अब इससे कई सवाल उठते हैं। जो उत्तराखंड के स्थानीय निवासी हैं, साधु संत समाज हैं, वो उनका कहना है कि मंदिर को जो बनाया जा रहा है ये धर्म के साथ खिलवाड़ है, धर्म को धंधे की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है।